नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल हार्ष लभर जीकेपी में आप सभी देख रहे है रोनाई का जोद्या घोड़ा दोड चेतक परतियों के ताका बच्चो घोड़ों का सेमी राउंड का वीडियो और सभी घोड़े छुड़ चुके हैं और इससे में सवार मेगु यादो अपना बढ़त बनाते हुए आपको दिख रहे हैं उनके पीछे लगे हैं सवार देवेंदर यादो और अन्य घोड़े पीछे से देखिए दर्सक लगे हैं और आधी चकर के बाद सवार देवेंदर यादो पर सवारी जवान अपना बढ़त बनाते दूसरी अस्थान पर सवारी जवान चल ला है और अजय सिंग का बच्चा घोड़ा है देखिए और सवार मेघू सुरू से आगे निकल लें उसके बाद इस वीडियो में लाश तक आपको दिखने के लिए मिलेंगे आगे ही और आप सभी बने रहें इस वीडियो में देखते रहें और देखिए तीसरे अस्थान पर घोड़ा जा रहा है सवार देविंदर यादो है यह गोरफ पूर्जीले से चल कर गए थे अर शवार मेघू प्रथम अस्थान पर पहुँचे और दूसरे पर सवार रिजावान पहुचे आपको कईसा आ अपको कैसी divisions लगी और करके जरूरू को आए धन्य बाद तो नमेंट एक अनोखा टॉर्णमेंट कराते हैं हाजी सप्राज सहाब तो जनता के दिलों पर राज करते हैं और जब चुनाओं लड़ते हैं तो बिल्कुल जनता इनके सामने पल के पाउने विछा देती है और इस बार एक लाग तीन हजा के आसपास वोट पाए चनाफ कबबर साविं के लिए दोर्दार कालिया बजाते हैं अपनों दूसरे राउंड के सबसे पहले आगे जो होना निकला है एक मोतिहारी पिहार का है मोतिहारी पिहार से मीघु साब जड़ते हुए आठ नंबर के उनके पीछे हैं यह भी पिहार पिहार काफी आगे निकलता हुआ भोड़ों के दुनिया में अब जैसा कि मैं बतातूं हमारे बीच अब हमारे हाजी जुबहिर खासाब नहीं रहे लेकिन उनकी यादें वर खरार हैं उनकी तरह प्यारा कोई इनसान नहीं था यह सच है कि उनसा कोई चक्तान नहीं था दुश्मन भी उनके नाम से थर्राते थे मश्मूम चाचा जुबहर जैसा पहलवान नहीं था तो पहलवान कि इस दूसरे गुरुप की आखरे आखरी राउन है यह चक्र पूरा हो गया है अंपार देशे रहे पर चक्र पूरा हो गया है अनुदर भायतिक करिए और मेगू क्योंकि हमेगू मोती बिहारी फाहन भाई का घौड़ा मोती बिहारी बिहार काईगे अभी देफनी बताएंगे कि कौन पूरा हो गया है